हाय गाइस, आज के इस वीडियो में को फिर से देखने वाले हैं कि फाइव EMA Strategy के बेस पे बैंक निफ्टी में कहां कहां पे एंट्रीज मिली, कौन-कौन से एंट्रीज को आपको अवॉइड करना चाहिए था और उन एंट्रीज के पीछे का लॉजिक क्या है, और अगर जो एंट्रीज अवॉइड की जा सकती थी उनके पीछे का लॉजिक क्या है। तमाम डिटेल्स इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं, सो बने रहिए मेरे साथ। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि मैं आपके साथ एक्सेल शीट भी शेयर करूंगा अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है, जिसके अंदर अप्रैल मंथ का पूरा बैक टेस्टिंग का डेटा मैंने कंप्लीट करके डाल दिया है, उसका फाइनल आउटकम आप देख पाएंगे। तो मैं हर बार हर वीडियो में बोलता हूं कि किसी भी ट्रेडर का आप अगर वीडियो देख रहे हैं तो उसके फाइनल अकाउंट को देखने की बजाय आप उसके प्रोसेस पे, साइकोलॉजी पे एंड trading प्लान पे ध्यान दीजिए कि वो एंट्री, जो एंट्री एग्जिट प्लान करता है वो किस बेसिस पे करता है। वो चीज़ आपकी हेल्प करने वाली है माइंडसेट को बिल्डअप करने में, ना कि आपका पीएनएल देखना, क्योंकि पीएनएल कभी ना कभी आपको जो है पॉजिटिव दिखेगा, कभी नेगेटिव दिखेगा, लेकिन उसके पीछे का लॉजिक क्या है, प्रोसेस क्या है, वो समझ गए ना तो स्ट्रैटेजी आपको किसी से सीखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप खुद ब खुद बना पाएंगे। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं कि आज दिन की शुरुआत किस कैंडल पे होती है। तो ये वाली जो कैंडल है, देख रहे हैं लॉन्ग विक कैंडल, ये 9:15 वाली कैंडल, इसमें ऊपर की तरफ से एकदम बहुत ही अच्छी रिजेक्शन देखने को मिलता है, तो उसी की वजह से मार्केट थोड़े टाइम के लिए, अ, बेयरिश मोड में रहता है। उसके बाद वहाँ से एक रिवर्सल लेता है। रिवर्सल लेने के बाद अगर आप कैंडल काउंट करें तो 1 2 3 4 5 6, जो 6 कैंडल के बाद आपको जो है एक बेयरिश, अ, कैंडल दिखता है। उम, छठा कैंडल ही मान लीजिए, जो कि इन्वर्टेड हैमर है या फिर शूटिंग स्टार बोल लीजिए। यहाँ पे अगर आप एंट्री प्लान करते, मैं बात कर रहा हूँ क्लियरली विजिबल प्लान का, यानी कि क्लियरली विजिबल एंट्री की। अब ये क्लियरली विजिबल क्यों बोल रहे हैं सर आप? तो देखो, कई बार क्या होता है कि फाइव EMA के बिल्कुल पास में कैंडल है, टच नहीं कर रहा है लेकिन बिल्कुल पास है। अब ऐसे में कैंडल को अगर जगह ही नहीं मिलेगी मूव करने के लिए तो क्या फ़ायदा उस एंट्री का, क्योंकि मार्केट वहां से रिवर्सल होने के फिर से चांसेस हैं और आपका एसएल तुरंत से हिट हो जाएगा। तो जब भी थोड़ा सा स्पेस होता है ना, यानी कि क्लियरली विजिबल आपको दिख रहा है कि फाइव EMA को टच नहीं कर रहा है, उस केस में आप एंट्री लीजिए, आपके लिए ज़्यादा प्रॉफिटेबल होगा। तो यहाँ पे जब आप एंट्री लेते हैं, एसएल आपका यहाँ भी गया लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस तरीके से आप अपने एसएल्स को तो कम कर सकते हैं ना, अगर आप क्लियरली विजिबल एंट्री ले रहे हैं तो। तो यहाँ पे देखेंगे तो 38 पॉइंट का हमारा एसएल जाता है, नो प्रॉब्लम एट ऑल। अगर प्रीमियम के चार्ट पे बात करें तो 38 पॉइंट का आधा, एक दो पॉइंट ऊपर नीचे चलता है, यानी कि 19 पॉइंट का अगर आपका एसएल होता तो वो हिट हो जाता, क्योंकि आप एटीएम की बात कर रहे हैं स्ट्राइक प्राइस का। फाइव EMA Strategy में एटीएम स्ट्राइक प्राइस चूज करने में अगर, अ, जो इंडेक्स है वो 100 पॉइंट ऊपर नीचे जाता है तो आपका प्रीमियम जो है 50 पॉइंट ऊपर नीचे चला जाएगा, मतलब उसका आधा। चलिए आगे बात करते हैं। सर एक एंट्री यहाँ मिलती है इस कैंडल पे, क्योंकि इस कैंडल का लो इस कैंडल ने ब्रेक कर दिया, 11:30 वाली कैंडल ने 11:25 वाली कैंडल का लो ब्रेक किया। यहाँ पे एंट्री बनती है, आंसर इज नो, क्योंकि अगर आप देखोगे ये बिल्कुल ही इस फाइव EMA के पास में है, ज़रा सा ही डिफरेंस है। कैंडल का साइज भी बड़ा है, यानी कि खोने के लिए हमारे पास एसएल बहुत बड़ा है, ठीक है, पाने के लिए हमारे पास नीचे का कुछ भी स्पेस उतना नहीं है।
ठीक है, तो ऐसे में आप क्या करोगे, इस, इस तरह की एंट्रीज को आप हमेशा अवॉइड किया कीजिए जहाँ पे कैंडल जो है बिल्कुल नज़दीक में हुआ करें। इससे क्या होगा, आप अनवांटेड एसएल्स को बचा लेंगे। तो ये एंट्री अवॉइड किया। उसके बाद और ऊपर आते हैं, यहाँ पे देखेंगे तो फिर भी थोड़ा सा स्पेस आपको देखने को मिल जाता है, तो चांसेस है कि मूव कर जाए। कैंडल का साइज भी छोटा है तो इसका मतलब हमारा स्टॉप लॉस जो है आराम से मैनेज हो जाएगा। तो यहाँ पे भी देखो हमारा एसएल गया, स्पेस तो है लेकिन उतना ज़्यादा नहीं है, तो ऐसे में भी आप थोड़ा सा रिस्क लेते हुए आप एंट्री ले सकते हैं। तो यहाँ भी एसएल गया तकरीबन आपका 27 पॉइंट का। फिर से देखो आपको एक एंट्री मिलती है, ये भी क्लियरली विजिबल है, दिस वन। और यहाँ पे आप जो है, अब आप बोलोगे सर यहाँ भी तो एसएल हिट हो गया, आंसर इज नो। क्यों? क्योंकि ये वाला जो हाई बना है ना इस कैंडल का, वो पहले ही बन गया था, एंट्री हमारी उस टाइम पे नहीं हुई थी। और हाई बनने के बाद फिर कैंडल नीचे की तरफ चला, तो यहाँ से जब नीचे चला तो हमने अलर्ट कैंडल का हाई स्टॉप लॉस रखा, क्योंकि दूसरे वाले कैंडल का हाई थोड़ा सा ऊपर है, risk management, अ, करने में थोड़ा सा दिक्कत आएगा, इसीलिए हमने अलर्ट कैंडल के हाई को ही रखा स्टॉप लॉस, और उसका लो जो है ब्रेक होने पर हमने एंट्री ली। और वन इज टू थ्री का टारगेट अगर हम यहाँ पे देखें, let me quickly show you ये अचीव हुआ कि नहीं। यहाँ पे थोड़ा सा पीछे आते हैं और इसको ड्रैग करते हैं। यस, ऑलमोस्ट ये हो चुका है। कितने पॉइंट मिला? 92 पॉइंट्स मिला। तो हमारे ट्रेड काउंट कितना हो गया? पहला एसएल, दूसरा एसएल और ये तीसरा टारगेट। तो यही हमारा ट्रेड है। चौथा हम नहीं ले सकते क्योंकि तीन ही ट्रेड हमें अलाउड होता है लेना एक दिन में। अब उन तीन ट्रेड्स में अगर पहले में ही प्रॉफिट हो गया तो दो ट्रेड्स आप नहीं लोगे, और अगर दो में लॉस हुआ है तो आप तीसरा ट्रेड भी लोगे। अगर उसमें प्रॉफिट हो जाता है तो आपके लॉसेस रिकवर हो जाएंगे and then you will simply wind up the session. तो ये तीन ट्रेड लिए, इन तीनों ट्रेड को हमने एक्सेल शीट में अपडेट कर दिया। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये वो फॉर्म है जहाँ पे मैं फिल करता रहता हूँ। आज की डेट की ये तीन एंट्रीज हैं। पहला 38 पॉइंट का एसएल, दूसरा 27 पॉइंट का, यहाँ पे देखोगे सेकंड लास्ट कॉलम तो, और उसके बाद 92 पॉइंट का टारगेट। ठीक है, अपडेट करने के बाद हमारा फाइनल आउटकम क्या निकल के आता है, 1 अप्रैल से लेके पच्चीस, छब्बीस अप्रैल तक का डेटा जो है 36 ट्रेड हो जाती है, जिसमें से 6 ही टारगेट हिट हुए वन इस टू थ्री का, 30 में आपके स्टॉप लॉस हिट हुए। तो स्टॉप लॉस वाले पॉइंट्स की बात करें तो ग्यारह सौ पचानवे पॉइंट और टारगेट की बात करें तो सिर्फ 711 पॉइंट्स। तो टोटल अभी भी हम चार सौ चौरासी पॉइंट के लॉस में हैं। ठीक है, और उसमें से अगर हम ब्रोकरेज को भी ऐड करके देखें कि भाई कितने के लॉस में अमाउंट में, तो 8,570 रुपये के लॉस में अभी हम हैं पॉइंट वाइज। ये कैसे कैलकुलेट किया गया है? जितना पॉइंट चार सौ चौरासी यहाँ शो कर रहा है इसका हाफ, उसमें 2 का मल्टीप्लाई कर दिया। हाफ क्यों सर? क्योंकि प्रीमियम तो आधा ही मूव होगा ना ऊपर नीचे, ये तो हमारा स्पॉट का पॉइंट्स है, तो प्रीमियम में आधे का, उसके बाद उसमें 25 का मल्टीप्लाई कर दिया क्योंकि हम एक लॉट से देख रहे हैं। तो एक लॉट से अगर हम ट्रेड करते तो 8,570 रुपये का लॉस होता, यानी तकरीबन आपका पूरे लॉट का पैसा डूब जाता, क्योंकि एक लॉट बाई करने में आपको तकरीबन तकरीबन साढ़े सात हज़ार रुपये के आसपास लगता है, साढ़े सात आठ हज़ार रुपये, तो वो आपका पूरा का पूरा पैसा चला जाता है। 114% के लॉस में, ये परसेंटेज किस पे कैलकुलेट किया है, ये मानते हुए कि आपका जो एक लॉट को बाई करने में साढ़े सात हज़ार रुपये लगता है, तो साढ़े सात हज़ार रुपये की इन्वेस्टमेंट और उस पर आपका आठ हज़ार पाँच सौ सत्तर रुपये का लॉस, तो 114 पॉइंट के लॉस में आप अभी भी हैं।
डे वाइज देखना चाहें कि कब लॉस हुआ कब प्रॉफिट हुआ, तो ये नीचे वाला आपका ये शीट है, इसमें भी आप देख सकते हैं। तो ये जो मैंने फॉर्म बनाया, ये जो शीट बनाया है, ये ऑटोमेटिकली अपडेट होता रहता है। अगर आपको ये शीट चाहिए बना बनाया, आप मुझे WhatsApp पे बता सकते हैं, I will help you to get this sheet and form, जहाँ पे आप इजीली डेटा भरेंगे, ये ऑटोमेटिकली जो है अपडेट हो जाएगा। इसमें और भी कई काफ़ी सारे क्राइटेरिया ऐड कर सकते हैं कि कौन से टाइम पे मुझे ज़्यादा प्रॉफिट होता है, कौन से दिन पे मुझे ज़्यादा प्रॉफिट होता है, अगर होता है तो। ये तो फाइव ई एम ए को लेकर के है। कोई भी स्ट्रैटेजी यहाँ पे ऐड कीजिए, उसको बैक टेस्ट कीजिए, इस शीट में अपडेट कीजिए और वो ऑटोमेटिकली जो है डैशबोर्ड यहाँ पे बन जाएगा। जो क्राइटेरिया आप बोलेंगे मैं आपको बना के दे दिया करूँगा, ठीक है। सो आपने देख लिया फाइव ई में अगर पूरे महीने ट्रेड करते अभी तक यानी छब्बीस तारीख तक, तो आपका क्या रिजल्ट रहता। अब आने वाले दो तीन दिनों में देखते हैं कि क्या होता है फाइनली इसमें। यानी कि मुझे तो ऐसा ही लग रहा है कि आप लॉस में ही रहोगे, क्योंकि दो तीन दिनों में थोड़ी है कि आप सारा का सारा रिकवर कर जाओगे। तो फाइनली जो आपका अप्रैल का मंथ है वो लॉस वाला रहा फाइव ई एम स्ट्रैटेजी के बेसिस पे। और मैं इसको पर्सनली यूज़ नहीं करता हूँ जब तक कि मुझे ये तीन चार महीने तक प्रॉफिटेबल नहीं लगेगा, तब तक मैं इसको किसी भी तरीके से रिकमेंड नहीं करूँगा यूज़ करना, और ना मैंने अभी तक किया है और ना ही मैं पर्सनली इसको यूज़ करता हूँ। हाँ, मॉडिफाइड स्ट्रैटेजी को मैं डेफिनेटली यूज़ करता हूँ, उसको थोड़ा सा मॉडिफाई करके, और साथ ही साथ मैं प्राइस सेक्शन पे भी ध्यान देता हूँ, आ, ब-, आ, बाकी जो मेरी पर्सनल strategies हैं उन पे ध्यान देता हूँ। अगर आप बोलोगे कि नेकेड खाली खाली फाइव ई एम स्ट्रैटेजी पे आके आप ट्रेड लेते हो सर, तो आंसर इज़ कंप्लीटली नो, नहीं करना है, ठीक है। ब्लाइंडली आप इस स्ट्रैटेजी को फॉलो नहीं करेंगे, रिजल्ट आपके सामने है। सो आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। आंसर है यस तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, चैनल पे पहली बार तो सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही और वीडियोस के लिए। और मैं आपसे मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and keep learning new things as always.